जैसे ही शाम या दोपहर होती है, हमें चटपटा खाने का मन करने लगता है। तो आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ बहुत ही नई चटपटी टेस्टी रेसिपी। इसके लिए मैंने यहाँ पर आधा पत्ता गोभी लिया है और इसको दो भागों में काट लिया है, क्योंकि इस पत्ता गोभी को हमें कद्दूकस करना है तो इससे हमें आसानी हो जाएगी कद्दूकस करने में। अगर आप इसे कद्दूकस नहीं करना चाहते तो आप इसे चॉपर से एकदम फाइनली चॉप भी कर सकते हैं, लेकिन एकदम बारीक चॉप आपको इसको करना है। तो चलिए हम इसको कद्दूकस कर लेते हैं। तो लीजिए, हमने पत्ता गोभी को कद्दूकस कर लिया है। अब चलते हैं हम गैस की तरफ। तो यहाँ पर हमने एक पैन रखा है। पैन में हम डालेंगे एक चम्मच देसी घी। आप यहाँ पर बटर का यूज़ भी कर सकते हैं। दोनों ही चीज़ें नहीं है तो आप तेल भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे जीरा और जीरा को हम अच्छे से घी में क्रैकल्स कर लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे कद्दूकस किया हुआ पत्ता गोभी। अब इस पत्ता गोभी को हम कम से कम एक से डेढ़ मिनट तक इसी तरह से फ्राई करेंगे, यानी कि भूनेंगे। तो लीजिए, हमने पत्ता गोभी को एक डेढ़ मिनट तक अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। अब इसमें स्पाइसी फ्लेवर के लिए हम डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर। साथ में हम डाल देंगे एक चौथाई चम्मच के करीब भुने हुए जीरे का पाउडर, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा। साथ में हम डालेंगे थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर। तो काली मिर्च ज़रूर डालें, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब सभी मसालों को हम अच्छे से मिक्स करते हुए कम से कम तीन से चार मिनट तक पत्ता गोभी को अच्छे से भूनेंगे, क्योंकि पत्ता गोभी में अपना जो रस है वो होता है। नमक डालने से ये थोड़ा सा और गीला हो जाएगा, इसलिए आपको हाई फ्लेम पर इसको लगातार चलाते हुए तीन चार मिनट तक भून लेना है। थोड़ी ही देर में आप देख सकते हैं कि पत्ता गोभी काफ़ी अच्छे से भुन चुका है और ये पहले से काफ़ी ड्राई भी हो गया है। भुनने से इसका कच्चापन ख़त्म हो जाएगा और इसका टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आएगा। तो अब हम इसे अलग निकाल लेते हैं। अब अलग बर्तन में हमने यहाँ पर ली है एक कप सूजी। एक कप सूजी के हिसाब से उसी बर्तन से हम आधा कप दही डालेंगे। अगर दही बहुत खट्टी है तो आप एक चौथाई कप ही दही लें, इससे ज़्यादा ना लें। स्वादानुसार हम इसमें नमक डालेंगे और पानी डाल करके इसका हम गाढ़ा सा घोल बना करके तैयार करेंगे। तो लीजिए, हमने सूजी का गाढ़ा सा घोल रेडी कर लिया है। तो अभी हमने हल्का सा इसको पतला रखा है क्योंकि अभी हम इसको रेस्ट के लिए रखेंगे तो सूजी फूलती भी है। इसमें हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर देते हैं और इसमें हम कुछ भी नहीं मिलाएंगे, बिल्कुल इसको सिंपल सा रखेंगे। तो घोल हमारा रेडी है। इसको हम रेस्ट के लिए पाँच से दस मिनट के लिए रख देंगे।
रेस्ट के बाद आप देख सकते हैं सूजी पहले से काफ़ी थिक हो गई है। बस इसी तरह से हमें सूजी का पेस्ट चाहिए था। अब हम इसमें आखिरी में डालेंगे एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा यानी कि मीठा सोडा। ये ज़रूर डालें, इससे जो हम नाश्ता बनाने वाले हैं काफ़ी स्पॉन्जी, काफ़ी सॉफ्ट बनेगा। अगर आपके पास मीठा सोडा नहीं है तो इतनी ही क्वांटिटी में आप इनो फ्रूट सॉल्ट का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन इसे आपको बिल्कुल आखिरी में ही डालना है जब आप नाश्ता को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो बस सोडा को हम अच्छे से फेंटते हुए मिक्स कर लेंगे। रेडी है तो चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पर हमने फिर से वही पैन रखा हुआ है। पैन में हम घी से एक बारी अच्छे से ग्रीसिंग कर देते हैं। अब हमने जो पेस्ट या घोल बना करके रखा हुआ है इसको हम चमचे की मदद से इसमें डालेंगे। तो हम लगभग तीन चार चम्मच इसमें ये घोल को डाल करके हल्का हल्का सा फैला देंगे और इसको गोल शेप दे देंगे। तो इसको थोड़ा सा आपको मोटा फैलाना है। पकने के बाद ये थोड़ा सा और भी फूल जाएगा और काफ़ी अंदर से सॉफ्ट हो जाएगा। अब हम इसको लिड या प्लेट से ढक देंगे और बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर कम से कम तीन से चार मिनट तक नीचे की तरफ सिकने देंगे। तीन चार मिनट बाद ये ऊपर की तरफ एकदम ड्राई हो गया है और पहले से काफ़ी अच्छे से फूल भी गया है। तो अब हम इसको पलट लेते हैं। तो नीचे की तरफ ये काफ़ी अच्छे से सिक गया है। बस इतना ही हमें इसको सीखना है, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है। अब मैंने यहाँ पर लिया है टोमेटो केचप, तो इसमें हम टोमेटो केचप को डाल देते हैं। अगर आपके पास टोमेटो केचप नहीं है और पिज़्ज़ा सॉस रखा हुआ है तो आप पिज़्ज़ा सॉस भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन हर किसी के पास पिज़्ज़ा सॉस अवेलेबल नहीं होता है, लेकिन टोमेटो केचप ईजिली मिल जाता है, इसलिए मैंने यहाँ पर टोमेटो केचप का यूज़ किया है। तो टोमेटो केचप को हम अच्छे से सभी जगह स्प्रेड कर देते हैं। तो हमने इसको इवनली स्प्रेड कर दिया है। अब हमने जो पत्ता गोभी की फिलिंग बना करके रखी हुई थी, ये फिलिंग हल्की सी ठंडी हो चुकी है और काफ़ी ड्राई भी हो गई है पहले से। तो इस फिलिंग को हम इसके ऊपर अच्छे से चारों तरफ फैलाएंगे। तो आप इसको खूब मोटा मोटा सा फैला दीजिएगा, बिल्कुल अच्छे से कवर कर दीजिएगा। तो आप देख सकते हैं मैंने काफ़ी अच्छे से पत्ता गोभी की फिलिंग इसमें लगा दी है, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। और यहाँ पर मैंने लिया है चीज़, तो मैंने यहाँ पर क्यूब चीज़ को ग्रेट कर लिया है। आप यहाँ पर मोज़रेला चीज़ का यूज़ भी कर सकते हैं, या अगर आपके पास स्लाइस चीज़ है तो वो भी ले सकते हैं। चीज़ को भी हम अच्छे से पूरे ऊपर की तरफ फैला देते हैं। तो कुछ लोग चीज़ बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप अपने हिसाब से ज़्यादा भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने प्याज यानी कि ऑनियन ली थी, जिसकी गोल गोल स्लाइस कट करके इसकी सारी लेयर्स को अलग-अलग निकाल लिया था। तो हम इसके चारों तरफ प्याज के ये जो लच्छे हैं इसको हम रख देंगे।
और साथ में ही यहाँ पर मैंने और भी सब्ज़ियाँ ली हुई हैं, जैसे शिमला मिर्च लिया है तो शिमला मिर्च को भी हम साइड साइड में इस तरह से बीच बीच में लगा देते हैं। तो जहाँ पर भी आपको स्पेस मिल जाता है, आप अपने हिसाब से इसमें को लगा सकते हैं। थोड़ा सा हम इसको टमाटर से भी डेकोरेट कर देते हैं ताकि इसमें थोड़ा सा रेड टच भी आएगा तो देखने में ये और भी बढ़िया लगेगा। आपको लग रहा होगा कि रक्षा तो पिज़्ज़ा बना रही है। जी बिल्कुल आप कह सकते हैं, इसको आप पिज़्ज़ा का नाम भी दे सकते हैं क्योंकि ये थोड़ा सा पिज़्ज़ा का ट्विस्ट मैंने इसमें दिया है, लेकिन ये नीचे से पूरा चेंज है। इसमें हमने सूजी से बनाया हुआ है और कैबेज यानी कि पत्ता गोभी की फिलिंग बीच में लगाई हुई है। थोड़ा सा हमने इसको टच दिया है पिज़्ज़ा वाला, तो बहुत अच्छा लगता है, एकदम डिफरेंट लगता है पिज़्ज़ा से, खाने में बहुत मज़ा आएगा आपको। थोड़ा सा हम ऊपर से फिर से चीज़ डाल देते हैं ताकि ये मेल्ट हो तो अच्छे से सब्जियों के बीचों बीच फिल हो जाएगा। और यहाँ पर हम थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल देते हैं। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स नहीं है तो इसको आप स्किप कर सकते हैं या लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा डाल देती हूँ ऑरिगेनो। अगर ऑरिगेनो आपके पास नहीं है तो आप मत डालिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। या फिर आप यहाँ पर थोड़ा सा चाट मसाला डाल दीजिएगा, इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। तो चलिए सब कुछ रेडी हो चुका है, तो इसको फिर से ढक देते हैं और लो फ्लेम पर इसको हम कम से कम पाँच मिनट तक फिर से इसी तरह से पकने देंगे। अगर आपको थोड़ा सा टाइम लगता है इसको डेकोरेट करने में तो आप गैस को बंद भी कर सकते हैं, अदरवाइज़ आपको फ्लेम को लो रखना है। तो चलिए इसको हम चार पाँच मिनट तक पकने देते हैं। चार पाँच मिनट हो चुके हैं, तो चलिए लिड को हम हटा करके देख लेते हैं। वाव, ये देखिए कितना बढ़िया चीज़ जो है मेल्ट हो गया है। अब ये पका या नहीं आप इसकी आवाज़ से समझ सकते हैं कि नीचे की तरफ ये काफ़ी अच्छे से पक चुका है और बहुत ही अच्छे से रेडी हो गया है। तो चलिए इसको हम अलग निकाल लेते हैं। तो लीजिए तैयार है हमारा पत्ता गोभी सूजी का बहुत ही यम्मी यम्मी सा नाश्ता। देखने में आपको पिज़्ज़ा लग रहा होगा, एकदम डिफरेंट टेस्ट है, बहुत ही टेस्टी है। तो दोपहर या शाम को जब भी कुछ चटपटा खाने का मन हो तो बाज़ार जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, घर पर ही इसे आप बनाइए, आपको डेफिनेटली बहुत बहुत पसंद आएगा। तो चलिए अब मैं आपको कट करके दिखा देती हूँ। आप देख सकते हैं इसका जो सूजी वाला बेस है कितना सॉफ्ट है। ये देखिए बिल्कुल चीज़ी हमारा नाश्ता बन करके रेडी है। तो आप भी इस तरह से इसे ज़रूर बनाएं, आपको बहुत अच्छा लगेगा। नीचे की तरफ भी बहुत अच्छे से ये सिक चुका है। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स कि आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।